Hey guys, welcome back to movie Narco. और दोस्तों ये है मॉन्स्टरवर्स यूनिवर्स के फोर्थ एडिशन यानी Godzilla vs Kong की कहानी। तो कहानी शुरू होती है कॉन्ग से, जो अभी स्कल आइलैंड पर है। यहीं कॉन्ग के साथ एक बच्ची भी मौजूद है जिसका नाम जिया है। जिया वैसे तो सुन नहीं सकती, मगर वो इकलौती व्यक्ति है जो कॉन्ग से साइन लैंग्वेज के थ्रू बात कर सकती है। कॉन्ग भी जिया को उसके पास आने देता है और उसके पास आने पर उसको किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाता। That shows कि Kong is not a bad guy. आगे ये रिवील होता है कि दरअसल कॉन्ग स्कल आइलैंड पर नहीं बल्कि मोनार्क की एक दूसरी फैसिलिटी में कहीं और है। जिया की मॉम डॉक्टर एलिन मोनार्क के लिए एज अ कॉन्ग एक्सपर्ट काम करती हैं और जिया उनकी अडॉप्टेड बेटी है। डॉक्टर एलिन कॉन्ग को कहीं और शिफ्ट करना चाहती हैं क्योंकि इस स्कल आइलैंड का हैबिटेट कॉन्ग को सूट नहीं कर रहा है और ये लोग भी कॉन्ग को ज्यादा देर तक कंट्रोल नहीं कर सकते। कॉन्ग को दूसरी जगह शिफ्ट करना थोड़ा रिस्की है क्योंकि अगर उसने ये आइलैंड छोड़ा तो गॉडजिला उसको जरूर ढूंढ लेगा। डॉक्टर एलिन बताती हैं कि एक जगह पर दो अल्फा टाइटन्स नहीं रह सकते और गॉडजिला और कॉन्ग की दुश्मनी तो सदियों पुरानी है और इसका जिक्र एंशिएंट हिस्ट्री में भी बताया गया है। अब हम एपेक्स की एक फैसिलिटी को देखते हैं जो समुद्र के किनारे फ्लोरिडा के एक शहर में है। इसे एपेक्स कंपनी में बेरी हेस नाम का एक बंदा काम करता है और ये बंदा टाइटन कॉन्स्पिरेसी रिलेटेड एक पॉडकास्ट भी शूट करता है। अब बन्नी को लगता है कि एपेक्स कंपनी में थोड़ी गड़बड़ वगैरह चल रही है, तो वो इस बात का पता लगाने के लिए एक्चुअल में इस कंपनी के अंदर ब्रेक इन करके वहां थोड़ी इन्वेस्टिगेशन करने जाता है। वो यहाँ थोड़ी इन्वेस्टिगेशन करना चालू करता है और उसे पता चलता है कि इस कंपनी में किसी सीक्रेट रास्ते से कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट और सीक्रेटिव चीजों को हांगकांग भेजा जा रहा है। इसी इन्वेस्टिगेशन के दौरान गॉडजिला फर्स्ट टाइम अपीयर होता है और वो इस एपेक्स फैसिलिटी पर अटैक कर देता है। इस अटैक से बनी बिल्डिंग में ही फंस जाता है और यहाँ वो एक बड़ी सी मिस्टीरियस मशीन को देखता है जो एपेक्स ने छुपा कर रखी है। अब अगले सीन में हम मेडिसन रसल को देखते हैं। मेडिसन के पापा मोनार्क फैसिलिटी में काम करते हैं और जैसा कि आप लोगों को पिछली मूवी से पता होगा कि इसकी माँ एमा रसल भी पिछली मूवी में मारी जा चुकी थी। मेडिसन को अपने स्कूल में चल रही न्यूज से गॉडजिला के अटैक के बारे में पता चलता है, तो मेडिसन मोनार्क रिलीफ सेंटर में जाके अपने पापा से गॉडजिला के इस अटैक के बारे में थोड़ा डिस्कस करती है और वो उन्हें बताती है कि गॉडजिला बेवजह ऐसे ही अटैक नहीं करता, इसके पीछे कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर होगी जो उसको प्रोवोक कर रही है। मगर मार्क यानी मेडिसन के पापा उसकी एक भी नहीं सुनते और गॉडजिला के इस मामले से दूर रहने को बोलते हैं क्योंकि वो उसको सेफ रखना चाहते हैं। और इतना कह के मार्क अपनी बेटी मेडिसन को घर भेज देता है और अपने स्कूल में कॉन्सेंट्रेट करने को बोलता है। घर पहुंचकर मेडिसन बर्नी यानी उसी बंदे के पॉडकास्ट को सुनती है और उसे इस पॉडकास्ट से पता चलता है कि गॉडजिला की अटैक की वजह एपेक्स कंपनी से ही जुड़ी हुई है। अगले सीन में अपन एपेक्स के सीईओ वॉल्टर सिमंस को देखते हैं जो गॉडजिला को काबू में करने के लिए अपना एक प्लान लेकर नेथन लिंड नाम के एक बंदे के पास जाता है। नेथन एक साइंटिस्ट है और उसने हॉलो अर्थ के बारे में थ्योरीज लिखी हैं। नेथन की थ्योरीज के हिसाब से हमारी जो अर्थ है वो पूरी तरह अंदर से खोखली या फिर हॉलो है और हॉलो अर्थ टाइटन का घर और ओरिजिन दोनों हैं। अब आगे वॉल्टर नेतन को हॉलो अर्थ के बारे में और इलेबरेट करके बताता है कि ठीक अर्थ के बीचम बीच उनके नीचे एक समुद्र जितना बड़ा ही इकोसिस्टम है जिसे हॉलो अर्थ कहते हैं, और इन लोगों को सैटेलाइट की हेल्प से काफी बड़े एनर्जी सोर्स भी यहाँ पे अंदर मिले हुए हैं और ये सारे फैक्ट्स हॉलो अर्थ थ्योरी को और भी ज्यादा स्ट्रेंथन करते हैं। एपेक्स कंपनी का सीईओ या नेतन को बताता है कि जैसे सूरज अर्थ को रोशनी देता है और उसे एनर्जी भी प्रोवाइड करता है, वैसे ही हमारी अर्थ की जो कोर है वो भी हॉलो अर्थ के लिए न्यूट्रिशन का काम करती है, बिल्कुल एक छोटे सूरज की तरह। और यही एनर्जी टाइटन्स को क्रिएट करती है और उन्हें सर्वाइव करने में मदद करती है। वो आगे बोलता है कि उसे इस पावर सोर्स का थोड़ा सा सैंपल चाहिए ताकि वो इस एनर्जी सोर्स को यूज करके एक ऐसा रोबोट बना सके जो कि गॉडजिला को टक्कर दे सके, और इसके लिए वो चाहता है कि नेथन इसमें उसकी हेल्प करे और हॉलो अर्थ में जाके उस पावर सोर्स को ढूंढे। मगर नेतन ये काम करने के लिए थोड़ा कतराता है क्योंकि उसका भाई भी एक बार के लिए हॉलो अर्थ पर गया था, लेकिन वहां मौजूद रिवर्स ग्रेविटी ने उसकी जान ले ली। अभी मैं हॉलो अर्थ की रिवर्स ग्रेविटी के बारे में हल्का सा बता दूं कि आदमी जैसे ही नॉर्मल अर्थ से हॉलो अर्थ में जाता है तो एकदम से ही in a snap of second gravity पूरी तरह रिवर्स हो जाती है और ग्रेविटेशन फोर्स के सडन चेंज से एक आदमी या फिर एक बॉडी पे इतनी ज्यादा फोर्स लगती है कि उससे उसके चीथड़े उड़ जाते हैं। तो वॉल्टर या नेतन को बताता है कि एपेक्स फैसिलिटी वालों ने एक ऐसा शिप डिजाइन किया है जो रिवर्स ग्रेविटी का सामना भी आराम से कर सकता है और अब इस व्हीकल के कारण ये लोग अब आराम से हॉलो अर्थ में जा सकते हैं। अब ये सुनकर नेतन हॉलो अर्थ पर जाने के लिए मान जाता है। नेतन के मन में एक और आइडिया आता है कि ये लोग हॉलो अर्थ के उस एनर्जी सोर्स का पता लगाने के लिए कॉन्ग की हेल्प ले सकते हैं जो कि कॉन्ग वहीं का रहने वाला है। अब नेतन डॉक्टर एलिन से मिलता है और उन्हें बताता है कि उसे कॉन्ग की हेल्प चाहिए हॉलो अर्थ तक जाने के लिए। एलिन पहले तो इस बात के लिए मानती नहीं है, मगर नेतन उसको समझाता है कि कॉन्ग के रहने के लिए हॉलो अर्थ एक परफेक्ट स्पॉट रहेगा क्योंकि उसके पूर्वज भी वहीं से आए थे और एलिन भी कॉन्ग के लिए एक परफेक्ट प्लेस ढूंढ रही है जहां पे गॉडजिला उसको ढूंढ ना पाए। अब आगे नेथन, एलिन और उसकी बेटी जिया समुद्र के रास्ते से कॉन्ग को लेके हॉलो अर्थ की आउटपोस्ट एंटार्क्टिका के लिए निकल जाते हैं। कॉन्ग को ये लोग एक एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसे आप एक बहुत बड़ी नाव भी कह सकते हो, उस पर रखते हैं और इसके साथ साथ ये लोग कॉन्ग को अच्छी तरह चेन से बांध देते हैं और तो और इसको अच्छी तरह सेडेटिव्स भी दे देते हैं क्योंकि बीच रास्ते में हो सकता है कि कॉन्ग आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए। इन लोगों के साथ साथ एपेक्स की एक टीम भी है जिसे वॉल्टर की बेटी क्यूट माया सिमंस लीड कर रही है। इस वॉरशिप के आर्मी ऑफिसर्स डॉक्टर एलिन से पूछते हैं कि इन लोगों ने वो सारे रास्ते इवेट किए हैं जहां से गॉडजिला आ सकता है, लेकिन इसके बाद भी क्या इन लोगों को गॉडजिला से डरने की जरूरत है? तो यहाँ एलिन ये कहती है कि हाँ, इन लोगों को गॉडजिला से डरने की जरूरत है क्योंकि गॉडजिला और कॉन्ग एक दूसरे को सेंस कर सकते हैं और इन दोनों की एंसेस्ट्री राइवलरी भी है, तो जब ये लोग टकराएंगे तो तबाही तो होगी। वहीं दूसरी साइड मेडिसन अपने दोस्त के साथ बन्नी को ढूंढने निकल जाती है। बन्नी के मिल जाने पर वो उन्हें बताता है कि एपेक्स कुछ अनयूजुअल चीज कर रहा है और ये सारी अनयूजुअल चीजें ये लोग हांगकांग ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं और उसने एपेक्स की टॉप सीक्रेट जगह पर एक अजीब सी मशीन को भी देखा था और गॉडजिला का एपेक्स फैसिलिटी में अटैक करना इसी बात को जस्टिफाई करता है। तो ये तीनों अब डिसाइड करते हैं कि ये लोग एपेक्स की तबाह हुई फैसिलिटी के अंदर जाके वहां का राज खोलेंगे। वहीं कॉन्ग की शिप में एकदम से अलार्म बजने लगते हैं और इन लोगों को पता चलता है कि गॉडजिला आ गया है। कॉन्ग भी गॉडजिला को सेंस कर लेता है और अपनी चेन्स को खोलने की कोशिश करता है। यहाँ एलिन आर्मी चीफ से कहती है कि इन लोगों को कॉन्ग की चेन्स को खोलना होगा ताकि कॉन्ग खुद को गॉडजिला से डिफेंड कर सके और इन लोगों को भी बचा सके। गॉडजिला यूएस नेवी की बहुत सारी शिप्स और एरोप्लेन को तो ऐसे ही मच्छरों की तरह उड़ा देता है और कॉन्ग की शिप की ओर बढ़ने लगता है। यहाँ पे वो फाइनली कॉन्ग वाली बैटल शिप को पूरी तरह उलट देता है और कॉन्ग और उसके साथ बाकी लोग डूबने लगते हैं। नेतन जैसे तैसे कंट्रोल रूम में जाके कॉन्ग को उसकी चेन से आजाद कर देता है। अब चेन के खुलते ही कॉन्ग पानी के ऊपर आता है और सबसे पहले तो शिप को सीधा करता है और यहाँ ये दोनों एक दूसरे से लड़ने के लिए रेडी हो जाते हैं। लेकिन क्योंकि कि जिया भी इस शिप पे मौजूद थी तो कॉन्ग गॉडजिला का ध्यान भटकाकर उसे दूसरी शिप पे ले जाता है। अब यहाँ ये दोनों काफी ढिशुम ढिशुम करते हैं और गॉडजिला पानी के अंदर से ही अपनी एटॉमिक ब्रेथ का यूज भी करता है, जिससे बचने के लिए कॉन्ग भी पानी में कूद जाता है। लेकिन यहाँ पानी में कूदते ही गॉडजिला उसको जकड़ लेता है और क्योंकि कॉन्ग पानी के अंदर सांस नहीं ले सकता, वो बेचारा यहाँ कमजोर पड़ जाता है। अब ये सब देख के मिलिट्री वाले भी कॉन्ग की मदद करते हैं और पानी में कुछ टॉर्पीडो छोड़ देते हैं, जिससे गॉडजिला का ध्यान कहीं और चले जाता है और कॉन्ग को वो छोड़ देता है और कॉन्ग मीनवाइल जल्दी से पानी के ऊपर आके अपनी सांस वापस ले लेता है। लेकिन अब कॉन्ग की हालत लड़ने लायक बिल्कुल भी नहीं बची है। अब गॉडजिला ज्यादा और तबाही ना मचाए, इसके लिए नेतन सभी लोगों को ऑर्डर देता है कि ये लोग पूरी की पूरी शिप्स को शट डाउन कर दें। इससे गॉडजिला को ये लगेगा कि ये लोग अब सरेंडर कर रहे हैं। तो गॉडजिला लास्ट में कॉन्ग को एक गुस्से भरी निगाहों से देख के वहां से चला जाता है। अब ये लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि यार अगर इंजन स्टार्ट किया तो गॉडजिला फिर से आके तबाही मचाएगा। तो ये लोग फिर कॉन्ग को एयरलिफ्ट करके एंटार्क्टिका में हॉलो अर्थ के एंट्रेंस में पहुंचा देते हैं। वहीं मेडिसन की गैंग टूटी हुई एपेक्स फैसिलिटी में एंटर करती है और यहाँ पे ये लोग एक एलिवेटर के थ्रू एक अंडरग्राउंड फैसिलिटी में पहुंच जाते हैं जो कि पूरी तरह कॉन्फिडेंशियल है। इस फैसिलिटी को ऐसा बनाया गया है कि चाहे न्यूक्लियर बम तक फट जाए, इस फैसिलिटी को कुछ ना हो। थोड़ी इन्वेस्टिगेशन करते करते ये लोग एक कमरे में पहुंच जाते हैं जहां बहुत सारे स्कल क्रॉलर्स के अंडे रखे हुए हैं। अब मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि स्कल क्रॉलर्स वही अजीब तरह के जीव जंतु हैं जिनको अपन ने Kong the Skull Island movie में देखा था। अब एकदम से ही ये वाला गेट बंद हो जाता है और ये लोग इन अंडों के साथ यहाँ पे बंद हो जाते हैं। और तो और इसके बाद ये चैम्बर बहुत ही हाई स्पीड में कहीं जाना स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ से अपन लोग ये समझ सकते हैं कि एपेक्स वाले इन अंडों को हांगकांग ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, वो भी अंडरग्राउंड रूट के थ्रू। वहीं दूसरी साइड कॉन्ग हॉलो अर्थ की एंट्रेंस पे सक्सेसफुली पहुंच तो जाता है, लेकिन वहां वो हॉलो अर्थ की एंट्रेंस के अंदर जाना चाहता ही नहीं है। ये लोग इसको मनाने की बहुत कोशिश करते हैं लेकिन कॉन्ग मानता नहीं है। अंत में ये लोग जिया के थ्रू कॉन्ग से ये बोलते हैं कि वो हॉलो अर्थ के अंदर चले जाए क्योंकि वहां पे उसको उसकी फैमिली मिल सकती है। तो कॉन्ग इस गुफा के अंदर चले जाता है और ये लोग भी कॉन्ग को फॉलो करते हुए हॉलो अर्थ में पहुंच जाते हैं, जहां पे एकदम से इन लोगों को ग्रेविटी इन्वर्सन का सामना करना पड़ता है। लेकिन क्योंकि ये लोग हाईली एडवांस स्पेसशिप्स में बैठे हैं तो ये लोग बच जाते हैं। हॉलो अर्थ देखने में बहुत ज्यादा खूबसूरत है और उसका इकोसिस्टम बिल्कुल स्कल आइलैंड जैसा है। यहाँ हॉलो अर्थ में इन लोगों को बहुत ही अजीब अजीब तरह के और बड़े बड़े जीव जंतु मिलते हैं। इनमें से कुछ क्रिएचर्स इन लोगों पे हमला भी कर देते हैं, जिसके कारण इनमें से एक एयरक्राफ्ट तबाह भी हो जाता है और वह ये क्रिएचर्स नेतन वाली एयरक्राफ्ट पे भी हमला कर देते हैं। लेकिन कॉन्ग इन लोगों को बचा लेता है और इन क्रिएचर्स को मस्त दो भी पचार देके इन क्रिएचर्स को मार डालता है। वहीं मेडिसन, बर्नी और उसका दोस्त ट्रांसपोर्ट हुए अंडों के साथ हांगकांग में एपेक्स हेडक्वार्टर पहुंच जाते हैं। यहाँ आगे चलकर ये लोग एक अंधेरी गुफा में पहुंचते हैं और यहाँ पहुंचकर इन लोगों को पता चलता है कि एपेक्स वालों ने एक मैकेनिकल गॉडजिला या फिर मेका गॉडजिला का एक प्रोटोटाइप बनाया है और इस मशीन की टेस्टिंग के लिए एक स्कल क्रॉलर को इससे लड़वाया जाता है, जिसमें मेका गॉडजिला इस स्कल क्रॉलर को बीच में से काट देता है। मगर कुछ टेक्निकल फॉल्ट्स के कारण ये मेका गॉडजिला अपनी पूरी पावर को यूज नहीं कर पाता और इसी चीज का तोड़ निकालने के लिए इन लोगों को हॉलो अर्थ से पावर सोर्स का एक सैंपल चाहिए। मेगा गॉडजिला की इस टेस्टिंग के कारण गॉडजिला आगा हो जाता है और फिर वो तुरंत हांगकांग की तरफ बढ़ने लगता है। दूसरी ओर हॉलो अर्थ में कॉन्ग अपने एंसेस्टर्स के निशानों को फॉलो करते करते एक थ्रोन रूम में पहुंच जाता है। यहाँ थ्रोन रूम में बिल्कुल एक राजा की तरह वो थ्रोन पे बैठता है और यहाँ पे उसको एक एक्स भी मिलती है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ये एक्स एक्चुअली गॉडजिला के स्केल से बनी हुई है। अब स्केल मतलब गॉडजिला का जो पीछे वाला भाग है ना वो, तो ये एक्स कॉन्ग को यहाँ पे मिली। तो इससे ये भी पता चलता है कि कॉन्ग और गॉडजिला के एंसेस्टर्स में बहुत ही भारी दुश्मनी थी, तभी तो ये एक्स कॉन्ग को उसके थ्रोन रूम में मिली। अब एक पर्टिकुलर स्पॉट पे ये एक्स चमकने लगती है। कॉन्ग जब वहां पे नीचे उस एक्स को रखता है तो उसके आसपास का पूरा का पूरा एरिया इल्यूमिनेट हो जाता है और यार ये पूरा का पूरा इल्यूमिनेट होता भी है वो भी गॉडजिला के शेप में। डॉक्टर एलिन सबको ये बताती है कि ये एक्स यहाँ पे अर्थ के रेडिएशन को एब्जॉर्ब करके चार्ज हो रही है। वहीं दूसरी ओर मेडिसन और उसकी गैंग को किंग किडोरा के एक सर का स्केलेटन मिलता है। अब बन्नी यहाँ पे इन लोगों को ये बताता है कि एपेक्स वालों ने गिडोरा के डीएनए को कॉपी करके मेगा गॉडजिला में डाला है और इसलिए जब भी मेगा गॉडजिला एक्टिव होता है तो गॉडजिला को इसकी भनक लग जाती है। इसके साथ साथ ये लोग ये भी देखते हैं कि सेरिजावा का बेटा इस मेगा गॉडजिला को टेलीपैथी के थ्रू कंट्रोल कर रहा है या फिर कहें पायलट कर रहा है। मगर यहाँ पे मेडिसन वगैरह को सिक्योरिटी वाले पकड़ लेते हैं और वॉल्टर यानी एपेक्स कंपनी के सीईओ के पास ले आते हैं। वहीं थ्रोन रूम में माया इस एनर्जी सोर्स का एक सैंपल लेके हांगकांग हेडक्वार्टर की तरफ भेज देती है और एपेक्स वाले इस सैंपल को रेप्लिकेट करना स्टार्ट कर देते हैं। अब माया अपना काम कर कर के यहाँ से तुरंत भागना स्टार्ट कर देती है, लेकिन तभी गॉडजिला महसूस करता है कि किसी ने पावर सोर्स को एक्टिवेट किया है तो अपनी एटॉमिक ब्रेथ को ग्राउंड की तरफ डायरेक्ट करता है। अब गॉडजिला की एटॉमिक ब्रेथ से यहाँ नीचे हॉलो अर्थ में हर जगह ट्रेमर्स आने लगते हैं और इन्हीं ट्रेमर्स के कारण यहाँ चमगादड़ जैसे क्रिएचर इधर उधर उड़ने लगते हैं और सारे इंसानों को पकड़ पकड़ के खाना स्टार्ट करते हैं। माया जिस शिप से भाग रही थी वो शिप कॉन्ग पे हमला करता है तो कॉन्ग उसको मच्छर की तरह उड़ा देता है। अब इतना सब चल ही रहा होता है तभी गॉडजिला की जो एटॉमिक ब्रेथ है उसके कारण हांगकांग से लेकर हॉलो अर्थ तक एक सुरंग बन जाती है। अब सुरंग के एक साइड गॉडजिला कॉन्ग की तरफ चिंगाड़ कर उसे लड़ाई के लिए चैलेंज करता है और हॉलो अर्थ में मौजूद कॉन्ग भी उसकी तरफ रोअर करता है और अपनी एक्स को लेके उस सुरंग से नीचे गिर जाता है। नेतन वगैरह भी अपनी लास्ट शिप से कॉन्ग को फॉलो करते हैं। अब दूसरी बार गॉडजिला और कॉन्ग आमने सामने होते हैं और पीस सिटी में दोनों की बहुत ही खतरनाक फाइट होती है। शुरुआत में कॉन्ग एक्स के साथ गॉडजिला पर भारी पड़ता है, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है उसकी एक्स का चार्ज खत्म होता जाता है और गॉडजिला इसी बात का फायदा उठा के उसको मस्त पेलता है। अब कॉन्ग के बहुत ज्यादा घायल हो जाने के बाद गॉडजिला उससे फाइट नहीं करता और उसे यहीं छोड़ के चलना स्टार्ट कर देता है। काफी इंजर्ड होने के कारण कॉन्ग वहीं बेहोश हो जाता है। वहीं वॉल्टर का असिस्टेंट गिडोरा के हेड में प्रेजेंट न्यूरॉन्स का यूज करके टेलीपैथी से मेका गॉडजिला को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, मगर गिडोरा के न्यूरॉन्स उस पर हावी हो जाते हैं और वो मेका गॉडजिला से कंट्रोल खो देता है। यानी अब मेका गॉडजिला को कंट्रोल करने वाला कोई आदमी नहीं बल्कि खुद किंग गिडोरा है। तो मेका गॉडजिला सबसे पहले तो एपेक्स बेस को तबाह करता है, जिसमें बेचारा वॉल्टर सिमंस मारा जाता है। इसके बाद मेका गॉडजिला गॉडजिला को मारने के लिए सबसे पहले तो सिटी की तबाही से स्टार्ट करता है। इसके बाद वो सिटी की ओर उसको तबाह करने जाता है और गॉडजिला यहाँ पे उसका प्रेजेंस महसूस करके उससे लड़ने आ जाता है। अब यार यहाँ मेका गॉडजिला को बनाया इसलिए गया है ताकि वो गॉडजिला को टैकल कर सके, और तो और गॉडजिला अभी अभी कॉन्ग से लड़के बहुत थका हुआ है, तो गॉडजिला मेका गॉडजिला के सामने कमजोर पड़ जाता है। गॉडजिला को हारता देख नेथन बेहोश पड़े कॉन्ग को जगाने की कोशिश करता है, क्योंकि अगर कॉन्ग नहीं उठा तो मेका गॉडजिला बहुत तबाही मचा देगा। और यही जिया भी कॉन्ग को महसूस करते हुए सब लोगों को यह बताती है कि उसकी हार्ट बीट धीरे धीरे फेड हो रही है। तो नेथन यहाँ पे उस हॉलो अर्थ वाली स्पेसशिप को यूज करके उसका सारा का सारा इलेक्ट्रिक शॉक कॉन्ग की तरफ ट्रांसफर कर देता है, ताकि किसी भी तरह कॉन्ग का जो हार्ट है वो फिर से पंप करना स्टार्ट कर दे। इससे कॉन्ग को होश आ जाता है और जिया कॉन्ग से बात करके उसको बताती है कि गॉडजिला असली दुश्मन नहीं है, बल्कि उसका असली दुश्मन तो मेका गॉडजिला है। अब कॉन्ग जिया की बात पर ट्रस्ट करता है और अपने ब्रोकन शोल्डर को जैसे भी करके ठीक कर देता है और लड़ने निकल जाता है। मेका गॉडजिला गॉडजिला के मुंह के अंदर अपनी एटॉमिक रेड ब्रेड छोड़ने ही वाला था, लेकिन तभी वहां कॉन्ग आके गॉडजिला को बचा लेता है। वहीं मेडिसन की गैंग मेका गॉडजिला के सिस्टम को तबाह करने की ट्राई करती है। इन लोगों को समझ में नहीं आता तो ये लोग वही देसी मेथड अपनाते हैं और बर्नी ऑलमोस्ट एक दारू की बोतल अपने पास रखा हुआ था, तो ये लोग उस दारू की बोतल को लेते हैं और उसमें से सारा का सारा अल्कोहल इस मशीन के अंदर डाल देते हैं और इससे मेका गॉडजिला के कुछ फंक्शंस काम करना बंद कर देते हैं। लेकिन फिर भी मेका गॉडजिला दोनों टाइटन्स पर ही भारी पड़ता है। यहीं कॉन्ग को अपनी एक्स एक बिल्डिंग में फंसी मिलती है, तो गॉडजिला इस एक्स को अपनी एटॉमिक ब्रेथ से चार्ज कर देता है। तो अब कॉन्ग की एक्स में पावर भी वापस आ जाती है, तो अब वो अपनी एक्स से मेका गॉडजिला की ऐसी तैसी कर देता है। कॉन्ग और गॉडजिला दोनों मिलकर मेगा गॉडजिला की आप बैंड बजा देते हैं और एंड में कॉन्ग मेगा गॉडजिला को खत्म कर देता है। या लास्ट में मेडिसन के पापा यहाँ पे उसको ढूंढते हुए आ जाते हैं और मेडिसन उनके पास चले जाती है और फिर गॉडजिला और कॉन्ग एक दूसरे की तरफ देखते हैं और अपने अपने रास्ते की ओर निकल जाते हैं। एंड में हम एक सीन देखते हैं जहां मोनार्क वालों ने हॉलो अर्थ में एक अपना एक ऑब्जर्वेशन बेस बना लिया है। तो यहाँ कॉन्ग को उसका घर मिल जाता है और जिया भी ये देख के बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। वैसे आप लोग किसकी साइड थे, गॉडजिला या कॉन्ग? कमेंट में जरूर बताना।